Hello friends, welcome to SEEKHSHIT. तो कैसे हैं आप सब? I hope सभी लोग अच्छे होंगे और प्रिपरेशन सबकी बहुत अच्छे से चल रही होगी। तो पंजाब PCS हम लोगों ने क्लियर करना है इस साल। इस साल बहुत कुछ बुरा हो चुका है, लेकिन अब एक ये चीज़ है जो हमारे हाथ में है अच्छे करना, और इसको हम अच्छा करके रहेंगे अच्छी प्रिपरेशन के साथ। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि पंजाब से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम यहाँ पर कर रहे हैं। About Punjab का ये पार्ट टू है। छोटे छोटे वीडियोस आपको इसमें मिलते रहेंगे, ठीक है। और यहाँ पर जो चीज़ ध्यान में रखने वाली वो ये है कि हम चाहते हैं कि आप इन चीज़ों को वीडियो के साथ ही लर्न कर लें, ठीक है। और वीडियो में आपको साथ साथ नोट करने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है, आपको PDF अवेलेबल रहेगा नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक से, वहाँ से आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं इसको, ठीक है। पार्ट टू रहेगा। पार्ट वन में बेसिकली हमने देखा था कि कैसे 1966 में आपकी स्टेट फॉर्मेशन हुई, हरियाणा और हिमाचल को अलग कर दिया गया पंजाब से और पंजाब एक अलग स्टेट बन गया, ठीक है। उसके बाद हमने चंडीगढ़ के बारे में पढ़ा जो पंजाब की कैपिटल है और हरियाणा की भी कैपिटल है और एक यूनियन टेरिटरी भी है। उससे रिलेटेड हमने कुछ फैक्ट्स जो हैं हमने देखे, चंडीगढ़ के आर्किटेक्चर से रिलेटेड हमने कुछ फैक्ट्स देखे। पंजाब जो है कौन सी स्टेट्स के साथ बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है। पंजाब कौन सी कंट्री के साथ इंटरनेशनल बॉर्डर किस कंट्री के साथ बनाता है, हमने देखा पाकिस्तान के साथ बनाता है। उसके अलावा हमने ये भी देखा कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के साथ वो बॉर्डर फॉर्म करता है। अब पार्ट टू में हमने बेसिकली बच्चों क्या पढ़ना है आज आज हम पार्ट टू में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे state animal of Punjab के बारे में कि state animal of Punjab कौन है, क्या है, और उससे रिलेटेड कुछ फैक्ट्स देखेंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। State bird of Punjab से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स देखेंगे और ultimately state aquatic animal of Punjab से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स देखेंगे। तो ये तीन टॉपिक्स जो हैं हमको आज मेनली इस पर्टिकुलर वीडियो में कवर करने हैं। तो सबसे पहले स्टेट एनिमल की अगर हम बात कर लें तो स्टेट एनिमल जो है आपका ब्लैक बक है, ठीक है। ब्लैक बक का जो साइंटिफिक नेम है that is antelope sericopa L. ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप 2018 का पेपर उठाकर देखो तो 2018 के पेपर में जो स्टेट बर्ड है, स्टेट बर्ड है यहाँ पर आपका गॉस हॉक, ठीक है। तो गॉस हॉक का साइंटिफिक नेम वहाँ पर पूछा हुआ है 2018 के पेपर में, तो इसीलिए साइंटिफिक नेम पूछे जा सकते हैं आपसे। फॉर एग्जांपल 2018 में स्टेट बर्ड का साइंटिफिक नेम पूछ लिया, अब 2020 के पेपर में वो स्टेट एनिमल का साइंटिफिक नेम पूछ सकते हैं कि नहीं पूछ सकते हैं? बिल्कुल पूछ सकते हैं। तो आपको साइंटिफिक नेम तो पता होना चाहिए, इसीलिए इसको अच्छे से याद कर लेना, एंटेलॉप सेरिकप्रा एल, ठीक है। तो स्टेट एनिमल है। अब ब्लैक बक के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो हैं वो पढ़ने जा रहे हैं। ब्लैक बक वैसे तो आपने अक्सर न्यूज़ में सुना होगा, ये एक फिल्म पर्सनालिटी की वजह से काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं। वो उन फिल्म पर्सनालिटी का नाम है सलमान खान। जी हाँ बिल्कुल, इनके ऊपर केस चल रहा है ब्लैक बक हंटिंग के ऊपर, ठीक है। तो इस वजह से काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में ये रहते हैं। चलिए, तो ब्लैक बक के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। सबसे पहले ये एक डायर्नल जानवर है, ठीक है। डायर्नल जानवर का क्या मतलब होता है?
कि ये मेनली दिन के समय में एक्टिव होता है, रात के समय में ये एक्टिव नहीं होता, रात को सोने वाला जानवर होता है। कई जानवर होते हैं वो दिन और रात दोनों समय एक्टिव रहते हैं, लेकिन ये पर्टिकुलर एनिमल जो है ये दिन के समय में एक्टिव रहता है, ठीक है। ये ग्रासी प्लेन्स को इनहेबिट करता है, जहाँ पर घास फूस हो वहाँ पर ये इनहेबिट करता है, क्योंकि हर्बीवोरस एनिमल्स है, घास पे जीने वाला जानवर है, तो ऐसी जगहों की इसको ज़रूरत होती है जहाँ पर हल्का जंगल हो, हल्की घास हो, ठीक है। बहुत घने जंगलों में ये नहीं रहता है। और ये किस वातावरण में रहता है? हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट इसको चाहिए होता है, ठीक है। ठंडी जगहों पर आपको ब्लैक बक देखने को नहीं मिलेगा, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। अब जो फीमेल एंटेलॉप्स होते हैं, यानी कि जो फीमेल ब्लैक बक्स होते हैं, वो हॉर्नलेस होते हैं। जैसे आपको यहाँ पर हॉर्न्स दिख रहे हैं ना, तो जो फीमेल ब्लैक बक होगा उसके ये हॉर्न्स नहीं होंगे। ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। देखो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन जो आपका यूपीएससी पूछता है ना, तो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में इस तरह के पॉइंट्स वो जो है वो दे सकता है। जो आपका यूपीएससी का अगर आप एग्जाम दे रहे हैं या आप Punjab civil services का भी एग्जाम दे रहे हैं, तो इसमें ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। वो ब्लैक बक से रिलेटेड आपको दो या तीन स्टेटमेंट दे देगा और आपको कहेगा कि बताओ इनमें से कौन सी जो है सही स्टेटमेंट है, ठीक है। उसमें से एक स्टेटमेंट आपको दे देगा कि मेल एंटेलॉप्स आर हॉर्नलेस, ठीक है। लेकिन आप उस मेल, अगर एग्जामिनर ने फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं स्टेटमेंट लिखता हूँ, एग्जामिनर कह देता है मेल एंटेलॉप्स आर हॉर्नलेस, तो आप क्या कह दोगे इस स्टेटमेंट को? आप कह दोगे गलत है ये स्टेटमेंट, क्योंकि हमने क्या पढ़ा है कि फीमेल एंटेलॉप्स जो होती हैं, जो फीमेल ब्लैक बक है वो हॉर्नलेस होता है, ना कि मेल। ओके, चलिए इसको हटा देते हैं यहाँ से। चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं आप। Okay, next point, it is considered to be the fastest animal. काफ़ी तेज़ भागने वाला एनिमल है और चीता के बाद सबसे तेज़ जानवर इसको माना जाता है, ठीक है। आईयूसीएन स्टेटस, आईयूसीएन जो आपके एनिमल्स के थ्रेट परसेप्शन, थ्रेट क्या है उस उन एनिमल्स का वो बताती है कि एनिमल जो है क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, एंडेंजर्ड है या उसको कोई खतरा नहीं है या वो वल्नरेबल है। तो आईयूसीएन के स्टेटस के हिसाब से ये लीस्ट कंसर्न इसका स्टेटस रहता है, मतलब कि बिल्कुल खतरे वाला जानवर ये नहीं है कि ख़त्म होने वाले हैं ये, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखो ये कहाँ कहाँ पर मिलता है हिंदुस्तान में, सेंट्रल वेस्टर्न इंडिया में मिल जाएगा आपको, जैसे एमपी, राजस्थान, गुजरात, पंजाब, हरियाणा, महाराष्ट्र और उड़ीसा जैसी स्टेट्स में। साउथ इंडिया में भी आपको ये देखने को मिलेगा, जैसे कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु। अब अगर एग्जामिनर आपको इस तरह से फंसाने की कोशिश करता है और एग्जामिनर आपको स्टेटमेंट दे देता है that black buck is only found in North India. मैं ये आपको ये बता रहा हूँ कि किस तरह से एग्जामिनर आपको फंसाने की कोशिश कर सकता है। अब यहाँ पर एग्जामिनर ने लिख दिया कि ब्लैक बक इंडिया में सिर्फ नॉर्थ इंडिया में पाया जाता है, पर ऐसा नहीं है। ब्लैक बक आपका साउथ इंडिया में भी, हमने देखा कि ब्लैक बक आपका साउथ इंडिया में भी आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो आप ये नहीं कह सकते कि ब्लैक बक सिर्फ जो है नॉर्थ इंडिया में अवेलेबल है। ऑल राइट, तो ये स्टेटमेंट आपकी वहां पर एग्जाम में क्या हो जाएगी, गलत। तो इसी तरह से आपने अपने जो है दिमाग को खुला रखना है पेपर देते हुए कि आपसे क्या पूछा गया है, और आपने ये ओनली जैसे कीवर्ड्स के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। इन्हीं सब चीज़ों में जो है एग्जामिनर आपको फंसाने की कोशिश करता है। और कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। अब हिंदुस्तान में कुछ नेशनल पार्क्स और सेंचुरीज ऐसी हैं जहां पर आपका ब्लैक बक जो है पाया जाता है, जैसे कि वेलवादार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये गुजरात में है, और रानेबनूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये कर्नाटका में है, ठीक है। इन वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में भी आपका ब्लैक बक जो है इसको रखा जाता है, ये पाया जाता है वहाँ पर। अब ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज भी आपके लिए फैक्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आपसे सीधा सीधा सवाल पूछ लिया जाएगा कि वेलवदार Velavadar wildlife sanctuaries in which state, तो आप कह दोगे गुजरात, ठीक है। नीचे चार ऑप्शन होंगे, चार स्टेट्स के नाम होंगे, लेकिन आपका आंसर हो जाएगा गुजरात। या रानेबनूर ब्लैक बक सेंचुरी कहाँ पर है, ये सेंचुरी तो स्पेसिफिकली बनी ब्लैक बक के लिए है, तो ये रानेबनूर ब्लैक बक सेंचुरी कहाँ पर है। ऑप्शन फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दे दूंगा कि ये पंजाब में है, ठीक है, क्योंकि काफी बच्चे दिमाग चलाएंगे कि ब्लैक बक हमने पढ़ा था कि पंजाब का state animal है, वो पंजाब पे आंसर लगाए आएंगे। बी होएगा हरियाणा, सी होएगा राजस्थान, और डी में मैं कह दूंगा कि कर्नाटका। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, कर्नाटका इसमें आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आपसे जो है पीसीएस में प्रीलिम्स में आपसे सवाल पूछे जाएंगे। अब ब्लैक बक जो है वो हिंदुइज्म, हिंदू धर्म में भी इसको काफ़ी सिग्निफिकेंट माना गया है। ये कुछ हिंदू गॉड्स हैं जिनकी सवारी माना जाता है कि ब्लैक बक जिनकी सवारी थे, ठीक है। और Indian and Nepali villagers do not harm the antelope, ऐसा बहुत जगहों पर आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि एक बिश्नोई कम्युनिटी है राजस्थान में, ये पूरी दुनिया में जाने जाते हैं अपने कंजर्वेशन एफर्ट्स के लिए और ब्लैक बक और चिंकारा जैसे एनिमल्स को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराने के लिए, ठीक है। यहाँ तक कि सलमान खान के ऊपर जो केस हुआ था वो भी इस पर्टिकुलर कम्युनिटी के रिप्रेजेंटेटिव्स ने ही किया था। अब हिंदुस्तान में ब्लैक बक का शिकार करना एक जुर्म है, एक क्राइम है, और ये कहा गया है schedule one of wild life protection act में। तो schedule one of wild life protection act ने क्या किया है, इसके ऊपर पूरी तरह से रोक लगाई हुई है ब्लैक बक की हंटिंग के ऊपर, और अगर कोई इस जानवर की हंटिंग करता है तो उसको सात साल की जेल होने तक का जो है कानून इस वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में बना हुआ है। तो ये भी आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हो जाते हैं। आपसे सीधा सीधा ये पूछा जा सकता है कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंडर अगर ब्लैक बक की हंटिंग आप करते हो या शेड्यूल वन एनिमल की आप हंटिंग करते हो तो आपको कितने साल की जेल हो सकती है। तो आप सीधा सीधा क्या कह दोगे कि सात साल की जेल हो सकती है, ठीक है। मल्टीपल ऑप्शंस होंगे, उसमें आप आंसर दे दोगे। तो यहाँ पर आप समझ पा रहे हो ना कि किस तरह से आपको क्वेश्चंस जो है एग्जाम में पूछे जाएंगे। फिर भी अगर किसी को कोई डाउट हो तो वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकता है, उसका जवाब उसको तुरंत दिया जाएगा, ठीक है। चलिए ओके, अब state animal हम लोगों ने देख लिया, इसके बाद है आपका स्टेट बर्ड, ठीक है। स्टेट बर्ड जो है आपका वो है गॉसहॉक, ठीक है। इसका साइंटिफिक नेम है एसिपाइटर जेंटिलिस। ये 2018 के पेपर में पूछा जा चुका है, ठीक है। 2018 के पेपर में इसका साइंटिफिक नेम पूछा जा चुका है। अब इस बर्ड से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो हैं वो समझने की कोशिश करते हैं। ओके, सबसे पहले तो ये जो बर्ड है इसको IUCN थ्रेट लिस्ट में लीस्ट कंसर्न में रखा गया हुआ है। ब्लैक बक भी लीस्ट कंसर्न में था, बर्ड भी आपका लीस्ट कंसर्न में है, ठीक है। स्टेट बर्ड है पंजाब का, इसको आप नॉर्दर्न गॉसहॉक या बाज या बाज भी कहते हो पंजाबी में, ठीक है। अब ये वही बर्ड है जो आप गुरु गोबिंद सिंह, श्री गुरु गोबिंद सिंह जी के जो पोर्ट्रेट्स आप देखोगे उसमें उनके हाथ के ऊपर जो पंछी होता है वो आपका बाज ही है, ठीक है। जो गुरु श्री गुरु गोबिंद सिंह जी जो आपके टेंथ सिख गुरु हैं उनके हाथ के ऊपर आप पोर्ट्रेट्स में देखोगे एक पंछी होता है, तो वो पंछी जो है ये आपका नॉर्दर्न गॉसहॉक ही है। और इसको माना जाता है कि ये सिख रिलीजन में इसको as a symbol of strength and tenacity, मजबूती और जो है जाबाजी का इसको सिंबल जो है सिख धर्म में माना जाता है। अब ये हमेशा से जो है स्टेट बर्ड नहीं रहा पंजाब का। मार्च 15, 1989 से पहले जो है आपका गॉसहॉक जो है वो स्टेट बर्ड नहीं था। उससे पहले जो आपका स्टेट बर्ड था पंजाब का वो था चक्की हारा, ठीक है। और ये चक्की हारा पंजाब का 1933 से लेकर 1990 तक जो है स्टेट बर्ड रहा, ठीक है। अब बाज बाद में डिक्लेयर किया गया, पंजाब गवर्नमेंट ने 1989 में ये डिक्लेयर किया कि हाँ भैया हम बाज को जो है बर्ड बनाएंगे अपना स्टेट बर्ड, क्योंकि बाज की रिलीजियो कल्चरल सिग्निफिकेंस देखकर, मैंने आपको अभी बताया कि कैसे जो है गुरु गोबिंद सिंह जी की जो पोर्ट्रेट्स हैं उसमें भी उस, उस बर्ड को रिप्रेजेंट किया जा सकता है, और इसी वजह से चक्की हारा को हटा दिया गया। चक्की हारा को फार्मर्स फ्रेंड भी माना जाता है क्योंकि वो पेस्ट वगैरह को और वो सब चीज़ों को रिमूव करने में और जो आपकी पॉलिनेशन होती है उसमें फार्मर्स को काफ़ी हेल्प करता है। इस पर्टिकुलर बर्ड के बारे में, जो बाज आपका बर्ड है, इसके बारे में कृपाल सिंह बदुंगर जो चीफ हैं शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के, उनका ये कहना है कि जो बाज है इसको सिख हिस्ट्री से आप एसोसिएट कर सकते हो, इसको सिख हिस्ट्री में एक शक्ति या पावर का सिंबल माना जाता है, ठीक है। और ये यहाँ तक कहते हैं कि बाबा फरीद जी जो थे उन, उनका अगर आप एक दोहा उठाकर देखो तो उसमें भी उन्होंने बाज की सिग्निफिकेंस को बताते हुए कहा है कि बाज is the all powerful witness. बाज जो है वो एक विटनेस है, ऑल पावरफुल विटनेस है that destroys the evil doers, जो सारी बुरे काम करने वालों को डिस्ट्रॉय कर देता है। जो ये सोचते हैं, जो बुरा काम करने वाले लोग ये सोचते हैं कि कोई उनको देख नहीं रहा है, कोई उनका कुछ नहीं कर सकता, बाज ऐसे बुरे काम करने वाले लोगों को कंप्लीटली जो है डिस्ट्रॉय कर देता है। ये आपके बाबा फरीद ने ऐसा जो है स्टेटमेंट दिया था, बाब, बाबा फरीद जी ने ऐसा स्टेटमेंट दिया था। तो ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि हु पास दिस स्टेटमेंट, ठीक है। PCS में आप कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो इसी इन्हीं चीज़ों के लिए आपको जो है रेडी रहना है, अपने आप को साइकोलॉजिकली रेडी करना है। चलिए आपको मैं एक चीज़ बता देता हूँ यहाँ पर, अगर आपको किसी को कोई डाउट होता है ना तो आप जो है मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, ये मेरा नंबर है, ठीक है। इस पर आप मुझे व्हाट्सएप कीजिए, या फिर आप कमेंट सेक्शन में अपनी क्वेरी पोस्ट कर सकते हैं, या फिर आप मुझे मेल कर सकते हैं इस आईडी पर Ketan at the rate SEEKHSHIT dot com, okay. या फिर आप हमारी वेबसाइट के ऊपर जाइए W W W dot SEEKHSHIT dot com, वहाँ पर जाकर भी आप अपनी क्वेरीज जो हैं पोस्ट कर सकते हैं। ऑलराइट, चलिए ओके, स्टेट बर्ड भी हो गया। अब बात करते हैं स्टेट एक्वेटिक एनिमल की, ठीक है। एक्वेटिक एनिमल, एक्वेटिक आप समझते हैं जो पानी वाला जानवर, ठीक है। तो स्टेट एक्वेटिक एनिमल कौन है पंजाब का? इंदस रिवर डॉल्फिन है। तो इंदस रिवर डॉल्फिन के बारे में पढ़ लेते हैं। तो साउथ एशियन रिवर डॉल्फिन इसको कहा जाता है, ठीक है। और अगर साइंटिफिक नेम इसका देखें तो प्लेटेंसिटा गैंगेटिका, ठीक है। तो ये इसका साइंटिफिक नेम है। ये एक एंडेंजर्ड स्पीशीज है, आईयूसीएन स्टेटस के हिसाब से एंडेंजर्ड स्पीशीज है। हमने सबसे पहले देखा स्टेट एनिमल लीस्ट कंसर्न, फिर हमने देखा स्टेट बर्ड लीस्ट कंसर्न, अब हम देख रहे हैं state aquatic animal. State aquatic animal क्या है? एंडेंजर्ड। तो ये चीजें अभी दिमाग में बिठा लो, ठीक है। ये एक फ्रेश वाटर डॉल्फिन है, ठीक है। डॉल्फिन्स भी दो तरह की होती हैं, एक जो फ्रेश वाटर में रहती हैं, एक जो सॉल्टी वाटर में रहती हैं, सेलाइन वाटर में रहती हैं। तो ये फ्रेश वाटर में पाई जाती है, यानी कि नदी के पानी में, ठीक है। और ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आपको देखने को मिलेगी, इंडिया में, पाकिस्तान में, आपको बांग्लादेश में भी ये देखने को मिलेगी। अब ये इसकी सब स्पीशीज हैं, जनरली चार सब स्पीशीज हैं, लेकिन इंडिया के केस में हम दो सब स्पीशीज अभी यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले आ जाती है आपकी गेंजेस रिवर डॉल्फिन। अब ये गेंजेस रिवर डॉल्फिन इसका नाम क्यों है? क्योंकि ये आपको मेनली गंगा नदी में या गेंजेस रिवर में आपको देखने को मिलती है। गेंजेस में या जो गेंजेस की बाकी की नदियां जैसे ब्रह्मपुत्रा है या ट्रिब्यूटरीज हैं जो गंगा और ब्रह्मपुत्रा की, उनमें आपको ये डॉल्फिन पर्टिकुलरली देखने को मिलती है। और इंडिया, बांग्लादेश और नेपाल, इन तीनों देशों में देखने को मिलेगी। जैसे अब गेंजेस रिवर डॉल्फिन का नाम इसीलिए गेंजेस रिवर डॉल्फिन है क्योंकि वो गंगा नदी या गंगा की ट्रिब्यूटरियों में पाई जाती है। सिमिलरली इंदस रिवर डॉल्फिन भी इसी पर्टिकुलर प्लेटेंसिटा गैंगेटा की एक सब स्पीशीज है, लेकिन इसका नाम इंदस रिवर डॉल्फिन इसीलिए है क्योंकि ये इंदस रिवर में मेनली पाई जाती है। और ये रिवर इंडिया से ज़्यादा एक्टिव आपको पाकिस्तान में देखने को मिलेगी, क्योंकि इंदस रिवर का मेनली जो फ्लो है वो पाकिस्तान की तरफ है, ठीक है।
लेकिन पंजाब में भी जो ब्यास और इंदस की जो ट्रिब्यूटरीज हैं वहाँ पर ये आपको इंदस रिवर डॉल्फिन पाई वहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। अब ये जो गेंजेस रिवर डॉल्फिन है और या इंदस रिवर डॉल्फिन है, इसमें थोड़ा सा डिफरेंस आपको समझना है। जो गेंजेस रिवर डॉल्फिन है वो भारत का नेशनल एक्वेटिक एनिमल है, ना कि इंदस रिवर डॉल्फिन, क्योंकि दोनों का जो एरिया है वो ज्योग्राफिकल एरिया है वो दोनों का अलग अलग है। तो यहाँ पर आपने कंफ्यूज नहीं होना। अगर एग्जामिनर आपसे पूछ ले क्वेश्चन में कि बताओ भैया कि इंडिया का स्टेट नेशनल एक्वेटिक एनिमल कौन है, और ऑप्शन में इंदस रिवर डॉल्फिन हो, ठीक है, और ऑप्शन में गेंजेस रिवर डॉल्फिन भी हो, तो वहां पर आपने ये नहीं सोचने बैठ जाना कि लो ये पीसीएस वालों ने क्वेश्चन गलत दे दिया, ये तो दोनों ही आंसर होंगे। नहीं, उसका आंसर गेंजेस रिवर डॉल्फिन होगा, क्योंकि नेशनल एक्वेटिक एनिमल आपका गेंजेस रिवर डॉल्फिन है, ना कि इंदस रिवर डॉल्फिन। ओके, तो गेंजेस रिवर डॉल्फिन जो है वो आपका नेशनल एक्वेटिक एनिमल है। इनफैक्ट अभी रिसेंटली गुवाहाटी, जो असम में एक सिटी है, गुवाहाटी ने गेंजेस रिवर डॉल्फिन को as a as a city aquatic animal भी डिक्लेयर किया था, और गुवाहाटी ऐसी पहली सिटी बनी थी जिसने अपना एक्वेटिक एनिमल डिक्लेयर किया। नहीं तो जनरली एक या तो नेशनल एक्वेटिक एनिमल होता है या स्टेट होता है, किसी भी सिटी का एनिमल आपको देखने को नहीं मिलेगा। पंजाब में ऐसा नहीं है कि फिरोजपुर का कोई स्टेट एनिमल है, फिरोजपुर का कोई एनिमल है, फिरोजपुर डिस्ट्रिक्ट एनिमल या फिरोजपुर बर्ड, ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन गुवाहाटी ऐसी पहली सिटी बनी थी जिसने नेशनल आपकी Indus river sorry Ganges river dolphin को as a Guwahati city animal declare किया था, ठीक है। अब ये जो आपका इंदस रिवर डॉल्फिन है, जो पंजाब का स्टेट नेशनल पंजाब का स्टेट एक्वेटिक एनिमल है, ये पाकिस्तान का नेशनल मैमल है, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है, आपसे पूछा जा सकता है कि the state aquatic animal of Punjab is the national mammal animal of which country, national mammal of which country, ठीक है। क्वेश्चन इस तरह से पूछा जा सकता है, नीचे ऑप्शन दे देंगे, ए में दे देंगे पाकिस्तान, बी में दे देंगे बांग्लादेश, सी में दे देंगे आपको नेपाल, डी में दे देंगे चाइना, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा इस केस में? इस केस में आपका आंसर हो जाएगा बच्चों, आपका आंसर होगा पाकिस्तान। समझ रहे हो क्वेश्चन किस तरह से फ्रेम हो सकते हैं, ये मैं आपको यहाँ पर समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अब ये जो दोनों हैं, लेकिन गेंगेटिक और इंदस दोनों एंडेंजर्ड में आती हैं, इसमें कंफ्यूज नहीं होना कि गेंगेटिक एंडेंजर्ड है तो इंदस भी एंडेंजर्ड है या कोई और कैटेगरी में है, आती दोनों ही आपकी एंडेंजर्ड कैटेगरीज में है। ऑलराइट, चलिए ओके। तो फ्रेंड्स ये हमारे आज हमने जो है स्टेट एनिमल, स्टेट बर्ड और आपका स्टेट एक्वेटिक एनिमल किया पंजाब का, ठीक है। तो उसके अलावा दोस्तों ये हमारा एक पीसीएस का जो फुल फास्ट ट्रैक कोर्स है, ठीक है, ये आप हमारी वेबसाइट के ऊपर जाकर W W dot Seekhshit dot com, S double E K H S H I T dot com पर जाकर एक्सप्लोर कर सकते हैं। बहुत ही रीजनेबल प्राइस का ये कोर्स है, इसमें हम आपको कम्प्लीटली पूरा सिलेबस कराएंगे, प्री कम मेंस का ये सिलेबस इसमें कवर किया जाएगा, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाकर के इसको एक्सप्लोर कर सकते हैं।
तो आई होप आप लोगों को मज़ा आया होगा पढ़ने में। अगर आप ऐसे और वीडियोस चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, रेगुलर अपडेट्स मिलते रहेंगे। साथ ही बेल आइकन होता है उसके वो प्रेस कर देना ताकि नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में आ जाए। कोई भी डाउट हो तो वेबसाइट के ऊपर, ईमेल के ऊपर या मोबाइल के ऊपर आप जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरीज भी पोस्ट कर सकते हैं। So thank you very much, all the best and bye bye.